दोस्तों नमस्कार, यह है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में प्रस्तुत है एनसीईआरटी सार संग्रह का प्राचीन इतिहास का भाग 3, जिसके अंतर्गत हम मौर्य काल, मौर्योत्तर काल, गुप्त काल तथा गुप्तोत्तर काल से संबंधित प्रमुख प्रश्नों को देखेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। मौर्य साम्राज्य से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। वृहद स्तर पर केंद्रित प्रथम भारतीय साम्राज्य स्थापित किया गया था, तो ये चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा। चाणक्य के बचपन का नाम क्या था? विष्णुगुप्त। सैंड्रोकोटस नाम से चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान किसने की थी? विलियम जोन्स ने। विलियम जोन्स ने सैंड्रोकोटस नाम से चंद्रगुप्त मौर्य की पहचान की थी। चंद्रगुप्त मौर्य का विशिष्ट रूप से वर्णन किसके ग्रंथ में मिलता है? तो विशाख दत्त के ग्रंथ में। और कौटिल्य द्वारा अर्थशास्त्र शासन के सिद्धांतों से संबंधित पुस्तक है, जिसमें मुख्य रूप से राजनैतिक और आर्थिक नीतियों पर प्रकाश डाला गया है। अगला प्रश्न है, बुलंदी बाग नामक प्राचीन स्थान कहाँ पर स्थित है? पाटलिपुत्र में। मैकियावेली के प्रसिद्ध ग्रंथ the Prince की तुलना किससे की जा सकती है? तो दोस्तों the Prince की तुलना कौटिल्य के अर्थशास्त्र से की जा सकती है। अगला प्रश्न है कि पाटलिपुत्र में स्थित चंद्रगुप्त का महल मुख्यतः किससे निर्मित था? तो ये लकड़ी का था। और सेल्यूकस, जिसे अलेक्जेंडर द्वारा सिंध और अफगानिस्तान का प्रशासक नियुक्त किया गया था, किस भारतीय राजा ने पराजित किया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने पराजित किया था। अगला प्रश्न है, बिंदुसार ने मैत्रीपूर्ण पत्र व्यवहार में सीरिया के शासक एंटियोकस से तीन वस्तुओं, मीठी मदिरा, सूखी अंजीर और एक दार्शनिक या सोफिस्ट की मांग की थी। दार्शनिक को छोड़कर अन्य वस्तुओं को एंटियोकस ने बिंदुसार के पास भेजा था। अगला प्रश्न है, कुम्हरार नामक स्थल से किस प्राचीन नगर के अवशेष प्राप्त हुए हैं? पाटलिपुत्र के। किसने सहिष्णुता, उदारता और करुणा के त्रिविध आधार के आधार पर राजधर्म की स्थापना की थी? सम्राट अशोक ने। और सैंड्रोकोटस, चंद्रगुप्त मौर्य और सिकंदर महान की भेंट का उल्लेख किसने किया है? तो एक ग्रीक इतिहासकार जस्टिन ने चंद्रगुप्त मौर्य और सिकंदर महान की भेंट का उल्लेख किया है। अगला प्रश्न है, मालवा, गुजरात और महाराष्ट्र को किस शासक ने पहली बार जीता था? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने। अब आइए देखते हैं मौर्यकालीन तीर्थ या अधिकारी जिनका वर्णन की कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किया गया है। दोस्तों तीर्थ उन्हें कहता, कहा जाता था जो मौर्य काल में सबसे उच्च स्तर पर अधिकारी होते थे और अर्थशास्त्र के अनुसार इनकी संख्या 18 होती थी। तो आइए देखते हैं प्रमुख तीर्थ और उनसे संबंधित कार्य या विभाग।
मंत्री या पुरोहित ये प्रधानमंत्री और प्रमुख धर्माधिकारी थे। युवराज सत्ता का उत्तराधिकारी होता था। सन्निधाता राजकीय कोषागार का प्रधान अधिकारी या कोषागार होता था। समाहर्ता राजस्व विभाग का सर्वोच्च अधिकारी, वित्त मंत्री और कर संग्राहक होता था। मंत्रिपरिषद के अध्यक्ष मंत्रिपरिषद के अध्यक्ष होते थे। प्रदेष्टा फौजदारी न्यायालय का न्यायाधीश या कमिश्नर होता था। व्यवहारिक दीवानी न्यायालय का प्रमुख न्यायाधीश। नायक सेना का संचालक अथवा नगर रक्षा का अध्यक्ष होता था। सेनापति जो होता था वो सेना का अध्यक्ष या सर्वोच्च सैन्य कमांडर होता था। अंतर्वशिक ये सम्राट का अंगरक्षक और सेना का प्रधान अधिकारी होता था। देखिए कर्मांतिक जो था घरेलू उद्योग धंधों और कारखानों का प्रधान निरीक्षक अध्यक्ष होता था। प्रशास्ता राजकीय आज्ञाओं को लिपिबद्ध करने और राजकोषीय दस्तावेजों को सुरक्षित रखने वाला। दंडपाल जो था वो सैन्य सामग्री का प्रबंध करने वाला प्रमुख अधिकारी था और दुर्गपाल देश के भीतरी दुर्गों का प्रबंधक था। अंतपाल सीमावर्ती दुर्गों का रक्षक। आटविक बहुत ही महत्वपूर्ण है, आटविक वन विभाग का सर्वोच्च अधिकारी होता था। और दौवारिक इसको राजमहल का प्रबंध और देखरेख करने वाला प्रधान अधिकारी कहा जाता था तथा नागरक जो था वो नगर का सर्वोच्च अधिकारी होता था। मौर्यकालीन अधिकारी पौतवाध्यक्ष का प्रमुख कार्य क्या होता था? तो पौतवाध्यक्ष जो है वो माप तौल का कार्य करता था। दोस्तों गुर्जरा, मस्की, नेट्टूर और उदगोलम इन चार अभिलेखों में अशोक के वास्तविक नाम यानी अशोक का उल्लेख मिलता है। याद रखिएगा, गुर्जरा, मास्की, नेट्टूर और उदगोलम। अगला प्रश्न है दोस्तों कि किस मौर्य दक्कन की विजय शासक ने प्राप्त की थी? तो किस मौर्य शासक ने दक्कन की विजय प्राप्त की थी? चंद्रगुप्त मौर्य ने। और यह किस अभिलेख से प्रमाणित होता है कि चंद्रगुप्त मौर्य का प्रभाव पश्चिम भारत तक था? तो ये था रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख। चंद्रगुप्त मौर्य अपने जीवन के अंतिम दिनों में श्रवण बेलागोला चले गए थे, जहां उन्होंने जैन विधि से उपवास पद्धति या संलेखना पद्धति के द्वारा अपने प्राण त्याग दिए थे। मगध साम्राज्य में रज्जुक किसे कहा गया है? तो मौर्य शासन में भूमि मापक अधिकारी को रज्जुक कहा गया है। ब्राह्मी लिपि को प्रथम पहचान किस पर उत्कीर्ण पट्टियों के अक्षरों से की गई है? तो ये पत्थर की पट्टियों पर। सम्राट अशोक का शिलालेख शाहबाजगढ़ी से प्राप्त हुआ है। शाहबाजगढ़ी कहाँ है? तो वर्तमान में पेशावर पाकिस्तान में स्थित है शहबाजगढ़ी। अशोक के शिलालेखों में प्रयुक्त भाषा कौन सी थी? तो ये दोस्तों प्रयुक्त भाषा थी प्राकृत। अशोक के अभिलेखों के खोजकर्ता यहाँ पर देख लेते हैं। तो धौली अभिलेख ये इसके खोजकर्ता किट्टो थे 1837 में। भाब्रो शिलालेख कैप्टन बर्ट ने 1840 में खोज की थी। बराबर और नागार्जुनी गुफा हैरिंगटन ने 1785 में। दिल्ली टोपरा शिलालेख की खोज कैप्टन पोलियर ने सत्रह में की थी। और दिल्ली मेरठ स्तंभ लेख पेंड्रे टिफेंथलर ने 1750 में, मानसेहरा अभिलेख की खोज कैप्टन ले ने अठारह सौ नवासी में किया था, कालसी शिलालेख जॉन फॉरेस्ट 1860 में, रुम्मिनदाई शिलालेख फेहरर ने अठारह सौ छियानवे में किया, जौगढ़ अभिलेख सर वाल्टर इलियट 1850 में, गिरनार अभिलेख लेफ्टिनेंट कर्नल टाड ने 1822 में और शहबाजगढ़ी एक फ्रांसीसी अधिकारी ने 1836 में किया था। देखिए, इलाहाबाद स्तंभ लेख की खोज टी एस बर्ट ने 1834 में और मस्की अभिलेख जो है दोस्तों इसकी खोज बीडेन ने 1915 में किया था। इसके अलावा निगाली सागर फेहरर ने अठारह सौ पंचानवे में, रामपुरवा अभिलेख की खोज कार्लाइल ने 1872 में और सारनाथ स्तंभ की खोज आर एल स्टाइन ने 1905 में किया था। तो इसमें से आपके लिए महत्वपूर्ण ये है कि जो सबसे महत्वपूर्ण अभिलेख हैं जैसे सारनाथ, शाहबाजगढ़ी, रुम्मिनदेई, इन दिल्ली मेरठ, दिल्ली टोपरा, ये जो स्तंभ लेख और अभिलेख हैं इनके आप खोजकर्ता और उसके सन को याद कर लीजिएगा। अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि अशोक ने बौद्ध होने के बाद भी हिंदू धर्म में आस्था नहीं छोड़ी थी, इसका प्रमाण कहाँ से मिलता है? तो देवनामपि पियदस्सी यानी देवों का प्यारा उपनाम से ये पता चलता है कि बौद्ध होने के बावजूद हिंदू धर्म में उसने आस्था नहीं छोड़ी थी। प्राक अशोक ब्राह्मी लिपि का पता किस स्थान से चलता है? श्रीलंका स्थित अनुराधापुर से। सारनाथ स्तंभ का निर्माण किसने करवाया था? अशोक ने। और भारतीय उपमहाद्वीप का शासक कौन था जिसने अभिलेखों के माध्यम से शासनादेश जारी किए? वो अशोक था। और वह स्तंभ कौन सा है जिसमें अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बताया है? बहुत ही महत्वपूर्ण है, भाब्रू स्तंभ, राजस्थान। दोस्तों, ब्राह्मी लिपि या ब्राह्मी स्क्रिप्ट में लिखे गए अशोक के शिलालेखों को सर्वप्रथम जेम्स प्रिंसेप, जेम्स प्रिंसेप याद रखिएगा, सबसे पहले ब्राह्मी लिपि से लिखे शिलालेखों को जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ने में सफलता पाई थी। अशोक के किस अभिलेख से धम्म महामात्रों की नियुक्ति की सूचना मिलती है? पांचवें बृहद शिलालेख से। गुर्जला लघु शिलालेख कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश के दतिया जिले में। और मौर्य काल में भूमि कर, जो कि राज्य की आय का मुख्य स्रोत था, किस अधिकारी द्वारा एकत्र किया जाता था? ये सीताध्यक्ष द्वारा। मध्य प्रदेश स्थित सांची के स्तूप का निर्माण किस मौर्य शासक ने कराया था? अशोक ने। और दोस्तों, मौर्य राजवंश के शासकों के सुदूर देशों जैसे सीरिया और मिस्र के साथ राजकीय संबंध थे। उत्तराखंड में सम्राट अशोक के शिलालेखों की एक प्रति किस स्थान से प्राप्त हुई है? कालसी से। प्रसिद्ध यूनानी राजदूत मेगस्थनीज भारत में किसके दरबार में आया था? चंद्रगुप्त मौर्य के।
अब यहाँ पर आइए देखते हैं प्रमुख अधिकारी और उनके विभाग। सीताध्यक्ष जो था वो कृषि विभाग का अध्यक्ष होता था, अकाराध्यक्ष खानों का अध्यक्ष था, लवणाध्यक्ष मुद्रा विभाग का प्रधान, शुक्लाध्यक्ष व्यापारिक कर का प्रधान, मुद्राध्यक्ष पासपोर्ट विभाग का अध्यक्ष होता था और संस्थाध्यक्ष व्यापारिक मार्गों का अध्यक्ष होता था। दोस्तों, मौर्य काल में व्यापारियों के संगठन को संभूत समुत्थान और संव्यवहारिक तथा व्यापारियों के नेता को सार्थवाह कहा जाता था। याद रखिएगा, व्यापारियों का जो संगठन था उसको संभूत समुत्थान और संव्यवहारिक, और व्यापारियों का जो नेता होता था उसे सार्थवाह कहा जाता था। अगला प्रश्न है कि गुप्तचर व्यवस्था को प्रथम विस्तृत विवरण किस ग्रंथ में मिलता है? अर्थशास्त्र में। मौर्य काल की किस पुस्तक में जहाज निर्माण और नाविक गतिविधियों का वर्णन है? ये है इंडिका, जो कि मेगस्थनीज द्वारा लिखी गई थी। चंद्रगुप्त मौर्य अपने अंतिम समय में किस धर्म का अनुयायी हो गया था? जैन धर्म का। और कौन सा मौर्य काल में शिक्षा का सर्वाधिक प्रसिद्ध केंद्र था? ये था तक्षशिला। तक्षशिला शिक्षा का प्रमुख केंद्र। मौर्यों के शासनकाल में जो है सर्वप्रमुख शिक्षा का केंद्र दोस्तों तक्षशिला था। और गांव के शासन को स्वायत्तशासी पंचायतों के माध्यम से संचालित करने की व्यवस्था का सूत्रपात किस वंश ने किया था? तो ये था मौर्य वंश। अगला प्रश्न है दोस्तों, मेगस्थनीज ने अपनी पुस्तक इंडिका में भारतीय समाज को सात श्रेणियों में विभाजित किया है। अशोक का समकालीन शासक तुर्मय कहाँ का राजा था? ये मिस्र का था। और मिस्र के शासक 288 से 246 ईसा पूर्व टालमी फिलाडेल्फस के साथ अशोक के राजनैतिक संबंध थे और संभवतः इसी को तुर्मय कहा गया है। चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक दोनों का एक साथ उल्लेख किसके अभिलेख में किया गया है? तो ये है महाक्षत्रप रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख। इसमें चंद्रगुप्त मौर्य और अशोक दोनों का एक साथ उल्लेख किया गया है। दोस्तों, भाग और बल किसके प्रमुख स्रोत थे? तो ये राजस्व के स्रोत थे। गिरनार क्षेत्र में एक झील का निर्माण किस शासक ने करवाया था? ये है चंद्रगुप्त मौर्य। दोस्तों, कौशाम्बी और प्रयागराज के स्तंभों में अशोक की रानी कौरुवाकी द्वारा दान किए जाने का उल्लेख मिलता है। इसे रानी का अभिलेख भी कहा जाता है। तो रानी कौरुवाकी का दान दिए जाने का अभिलेख जो है उसको रानी का अभिलेख भी कहा जाता है, जो कौशाम्बी और प्रयाग के स्तंभों में मिलता है। प्राचीन भारत के किस ग्रंथ में पति द्वारा परित्यक्त पत्नी के लिए विवाह विच्छेद की अनुमति दी गई थी? अर्थशास्त्र में। और कलिंग युद्ध की विजयों और क्षत्रियों का वर्णन अशोक के किस शिलालेख में है? तेरहवें शिलालेख में। तो कलिंग युद्ध की विजय का वर्णन तेरहवें शिलालेख में है। अशोक के अभिलेखों से किस दक्षिणी राज्य के अतिरिक्त सभी दक्षिणी राज्यों का उल्लेख मिलता है? तो सातवाहन राज्य के अतिरिक्त अन्य सभी दक्षिणी राज्यों का उल्लेख अशोक के अभिलेखों में मिलता है।
अंतिम मौर्य सम्राट कौन था? याद रखिएगा बृहद्रथ, जो कि अंतिम मौर्य सम्राट था। मौर्यों की जल संसाधन व्यवस्था की जानकारी किस अभिलेख से प्राप्त होती है? रुद्रदामन का गिरनार अभिलेख। और अशोक का समकालीन मिस्र का राजा कौन था? तो वो था अलेक्जेंडर। अगला प्रश्न है दोस्तों, सेल्यूकस निकेटर जिसे चंद्रगुप्त मौर्य ने अफगानिस्तान प्राप्त किया था, वह कहाँ का शासक था? तो सेल्यूकस निकेटर जो था वो सीरिया बेबीलोन का शासक था। और अशोक के पश्चात देवनामप्रिय की उपाधि किसने धारण की थी? तो वो था दशरथ। आइए देखते हैं अशोक की प्रमुख उपाधियां। अशोक जो है वो मस्की लघु शिलालेख में है, देवनाम प्रियस या अशोक राजा गुर्जरा लघु शिलालेख में, अशोक मौर्य रुद्र दामन का जूनागढ़ अभिलेख में, पियदस्सी राजा बराबर गुहा लेख में, पियदस्सी राजा मगध भाब्रू बैराट लघु शिलालेख में और पियदस्सी राजा कंधार बृहद शिलालेख में, दीपवंश महावंश में, अशोकवर्धन पुराणों में, राजा अशोक नेट्टूर लघु शिलालेख में और राजा अशोक देवनामप्रिय ये उदगोलम लघु शिलालेख में इसकी उपाधि है। अशोक ने अपने पिता बिंदुसार के शासनकाल में किस क्षेत्र में विद्रोह का दमन किया था? वो तक्षशिला था। और अपने ऊपर आश्रित बच्चों और पत्नी की समुचित व्यवस्था किए बिना भिक्षु बनने वालों के लिए किसने दंड का प्रावधान किया था? कौटिल्य ने। खरोष्ठी लिपि की उत्पत्ति किससे हुई? आरमाइक भाषा से। और कौटिल्य किसके प्रधानमंत्री थे? दोस्तों कौटिल्य, विष्णु शर्मा, गुप्त या चाणक्य एक ही व्यक्ति के नाम माने जाते हैं जो कि चंद्रगुप्त मौर्य के सेनापति थे, प्रधानमंत्री थे। मौर्यों के पश्चात भारत की उत्तर पश्चिम सीमा पर किसका अधिकार हुआ? बैक्ट्रियन शासकों का। और मौर्य शासन व्यवस्था में रूपदर्शक नामक अधिकारी का कार्य क्या था? रूपदर्शक सिक्कों का परीक्षण करता था। वह मौर्य राजा जो अमित्रघात के नाम से जाना जाता है वो बिंदुसार था। आइए देखते हैं मौर्य काल में जो मुद्रा का प्रचलन था, तो इस काल में चांदी और तांबे के सिक्कों का उल्लेख मिलता है। चांदी के सिक्कों के आधार पर चार प्रकार जो है पड़, अर्धपड़, पाद और अष्टभाग थे। तांबे के सिक्कों के प्रकार जो थे माशक, अर्धमासक, काकड़ी और अर्धकाड़िक थे। अशोक ने अपने राज्याभिषेक के आठवें वर्ष यानी 261 ईसा पूर्व में कलिंग पर आक्रमण करके उस पर विजय प्राप्त की थी। तो याद रखिएगा, कलिंग ने अपने राज्याभिषेक के आठवें वर्ष में कलिंग पर आक्रमण किया था। अब आइए देखते हैं मौर्योत्तर काल से संबंधित प्रमुख प्रश्नों को। सिमुक किस वंश का संस्थापक था? तो सिमुक सातवाहन वंश का संस्थापक था। आंध्र के सातवाहन राजाओं की सबसे लंबी सूची किस पुराण में मिलती है? मत्स्य पुराण में। सातवाहनों की राजधानी कहाँ थी? अमरावती में। सातवाहन काल का सर्वश्रेष्ठ शासक कौन था? गौतमी पुत्र सातकर्णी।
दोस्तों, गौतमीपुत्र सातकर्णी ने वेणकटक स्वामी की उपाधि धारण की थी और वेणकटक नामक नगर की स्थापना की थी। इसे वेदों का आश्रय कहा गया है। कुषाण शासक कनिष्क का राज्याभिषेक कब हुआ था? तो उसका राज्याभिषेक अठहत्तर ईस्वी यानी शक संवत के प्रारंभ में, उसी समय से शक संवत का प्रारंभ हुआ था अठहत्तर ईस्वी से, और कनिष्क का राज्याभिषेक का जो समय है वो अठहत्तर ईस्वी है। उत्तर और उत्तरी पश्चिमी भारत में सर्वाधिक संख्या में तांबे के सिक्कों को किसने जारी किया? कुषाणों ने। विक्रम और शक संवत में कितने वर्षों का अंतर है? याद रखिएगा 135 यानी 135 ईयर्स का अंतर है विक्रम और शक संवत में। मौर्यों के बाद दक्षिण भारत में सबसे प्रभावशाली राज्य कौन था? तो ये था सातवाहन वंश का राज्य। शुंग वंश के बाद किस वंश ने भारत पर आक्रमण किया? कण्व वंश ने। और कनिष्क को किस चीनी जनरल ने पराजित किया था? कनिष्क को पान चाऊ नामक चीनी जनरल ने पराजित किया था। और किस वंश के साम्राज्य की सीमाएं भारत से बाहर तक जा फैली हुई थीं? तो ये था कुषाण वंश। दोस्तों, कुषाण वंश में उसकी सीमाएं भारत से बाहर तक फैली हुई थीं। विक्रम संवत कब से प्रारंभ हुआ था? तो सत्तावन ईसा पूर्व। याद रखिएगा सत्तावन ईस्वी नहीं है बल्कि सत्तावन ईसा पूर्व से विक्रम संवत का प्रारंभ हुआ था और अठहत्तर ईस्वी से जो है वो शक संवत का प्रारंभ हुआ था, इसीलिए इन दोनों में 135 वर्ष का अंतर है। कलिंग नरेश खारवेल किस वंश से संबंधित थे? चेदि वंश से। प्रथम ईरानी शासक कौन था? डेरियस प्रथम। और अफगानिस्तान में स्थित बामियान किसके लिए प्रसिद्ध था? ये बुद्ध की विशाल प्रतिमाओं के लिए प्रसिद्ध था। किसके सिक्कों पर मातृदेवी उमा का नाम मिलता है? कुषाण शासक के। चतुर्भुजी विष्णु के सिक्के किसने चलाए? हुविष्क ने। और बुद्ध का अंकन किसके सिक्कों पर हुआ है? कनिष्क के सिक्कों पर बुद्ध का अंकन हुआ है। यौधेय सिक्कों पर किस देवता का चित्रांकन मिलता है? तो ये है दोस्तों कार्तिकेय का चित्रांकन यौधेय सिक्कों पर मिलता है। भारतीय और यूनानी ग्रीक कला शैली के सम्मिश्रण को गांधार शैली के नाम से जाना जाता है। और प्राचीन भारत में सर्वप्रथम सोने के सिक्के किसने जारी किए थे? बहुत ही महत्वपूर्ण है। कुषाणों ने सबसे पहले सोने के सिक्के जारी किए थे। कनिष्क का राजवैद्य कौन था? तो ये था चरक। कनिष्क किस संप्रदाय से संबंधित था? महायान बौद्ध संप्रदाय से। और किस राजवंश ने हत्या करके सत्ता हथियाई और उसका भी अंत हत्या के द्वारा हुआ था? ये था शुंग वंश। भारत के यूनानी शासकों में से किसकी स्मृति भारतीय साहित्यिक ग्रंथों में सर्वाधिक सुरक्षित है? वो है मिनांडर की। और मौर्योत्तरकालीन विदेशी आक्रमणकारी यहाँ पर देखते हैं। हिंद यवन, इनका भारत में आक्रमण 190 ईसा पूर्व में हुआ। इनका मूल निवास स्थान जो है हिंद यवनों का बैक्ट्रिया और अफगानिस्तान था। इनके सर्वाधिक प्रसिद्ध शासक मिनांडर और मिलिंद साकल थे और राजधानी इनकी वर्तमान सियालकोट में थी। इसके अलावा शक या सीथियन जो 90 ईसा पूर्व में इनका भारत आगमन हुआ, ये सीरिया और ईरान के रहने वाले थे।
नहपान जो है पश्चिमी भारत में इनका सर्वाधिक प्रसिद्ध शासक था। महाराष्ट्र से प्राप्त अभिलेखों और सातवाहन में इनका उल्लेख है। पार्थियन या पहलव जो थे वो पहली सदी ईसा पूर्व के अंत में भारत आगमन हुआ। पार्थिया और ईरान में इनका मूल निवास स्थान था। गोंडो फर्नीज इनका सर्वाधिक प्रसिद्ध शासक था और बेगराम अफगानिस्तान में विशाल संख्या में इनके सिक्के मिलते हैं। इसके अलावा कुषाण और यूची पंद्रह ईस्वी में इनका भारत आगमन हुआ। चीनी और तुर्किस्तान इनका मूल स्थान था और कुषाण वंश का सर्वाधिक महत्वपूर्ण शासक कनिष्क हुआ। उज्जैनी वर्तमान उज्जैन और पुरुषपुर और वर्तमान पेशावर ये इनकी राजधानी थी। दोस्तों आक्रमणकारियों का क्रम अगर जो आपको बताना होगा तो हिंद, यवन, शक, पहलव और कुषाण ये भारत में बाहरी आक्रमणकारियों का क्रम है। सबसे पहले सिक्के, सोने के सिक्के जारी करने का श्रेय कुषाण शासक विम कडफिसेस को दिया जाता है। तो कुषाण शासकों ने सबसे पहले सोने के सिक्के चलाए थे और इसका श्रेय सबसे पहले कुषाण शासक विम कडफिसेस को जाता है। आइए देखते हैं गुप्त काल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। गुप्त राजवंश का प्रथम शासक कौन था? श्रीगुप्त। नगरों का क्रमिक पतन किस एक काल की महत्वपूर्ण विशेषता थी? गुप्त काल की। प्राचीन भारत में किस वंश का शासनकाल स्वर्ण युग के रूप में जाना जाता है? तो गुप्त वंश का जो शासनकाल है ये गोल्डन एज के रूप में जाना जाता है। गुप्त वंश का जो शासनकाल का अवधि रहा वो क्या था? 275 से 550 ईस्वी है। ये गुप्त वंश का शासनकाल है। भारत का नेपोलियन बहुत ही महत्वपूर्ण है, नेपोलियन ऑफ इंडिया, ये समुद्रगुप्त को कहा जाता है। समुद्रगुप्त प्रथम गुप्त शासक था जिसने परम भागवत की उपाधि धारण की थी और इसके बाद गुप्त शासक चंद्रगुप्त द्वितीय ने भी परम भागवत की उपाधि धारण की थी। तो याद रखिएगा, समुद्रगुप्त प्रथम गुप्त शासक था जिसने परम भागवत की उपाधि धारण की थी। लेकिन कई बार प्रश्न ये पूछता है कि परम भागवत की उपाधि किसने धारण की थी, तो इसमें चंद्रगुप्त द्वितीय ऑप्शन जो होता है वो देता है, समुद्रगुप्त प्रथम का नहीं। गुप्त संवत की स्थापना किस शासक ने की थी? चंद्रगुप्त प्रथम ने। और किस गुप्त राजा भी एक अन्य नाम, किस गुप्त राजा का एक अन्य नाम देवगुप्त था? तो ये था चंद्रगुप्त द्वितीय। दोस्तों गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार किस पत्तन से संचालित होता था? तो ये था ताम्रलिप्ति बंदरगाह। और इलाहाबाद स्तंभ अभिलेख या प्रयाग प्रशस्ति में समुद्रगुप्त के शासनकाल और सैन्य अभियानों के बारे में जानकारी मिलती है। किस गुप्त शासक ने सर्वप्रथम सिक्के जारी किए थे? चंद्रगुप्त प्रथम ने। गुप्तकालीन स्वर्ण मुद्रा को क्या कहा जाता था? तो ये था दीनार। दीनार गुप्तकालीन स्वर्ण मुद्रा का नाम था। दिल्ली की कुव्वतुल इस्लाम मस्जिद के प्रांगण में स्थित प्रसिद्ध लौह स्तंभ किसकी स्मृति में बनाया गया था? चंद्रगुप्त विक्रमादित्य की स्मृति में। और किस शासक को शक विजेता कहा जाता है? तो ये हैं चंद्रगुप्त द्वितीय यानी चंद्रगुप्त विक्रमादित्य को शक विजेता कहा जाता है।
गुप्त शासकों की प्रमुख उपाधियों के बारे में जानते हैं। श्रीगुप्त, इसने आदिराज और महाराज की उपाधि धारण की थी। चंद्रगुप्त द्वितीय, इसने विक्रमादित्य और विक्रमांक। स्कंदगुप्त ने शकादित्य और शक्रोपम तथा समुद्रगुप्त ने परमा पर पराक्रमांक, कुमारगुप्त ने महेंद्रादित्य और चंद्रगुप्त प्रथम ने महाराजाधिराज की उपाधि धारण की थी। तो याद रखिएगा, चंद्रगुप्त द्वितीय को विक्रमादित्य कहा जाता है, स्कंदगुप्त शक्रादित्य और जो चंद्रगुप्त प्रथम है उसने महाराजाधिराज की उपाधि धारण की थी। गुप्तकालीन अधिकारी जो हैं उनके बारे में आइए जानते हैं। महासेनापति सेना का सर्वोच्च अधिकारी होता था। रणभंडागारिक ये सेना की आवश्यकताओं को पूरा करने वाला अधिकारी। महासंधि विग्राहक युद्ध और शांति का प्रधान था। महाभंडारागाराधिकृत ये राजकीय कोष का प्रधान था। महाअक्षपटलिक अभिलेख विभाग का प्रधान होता था। सर्वाध्यक्ष केंद्रीय सचिवालय का प्रधान था। महाप्रतिहार राजप्रसाद का मुख्य सुरक्षा अधिकारी और ध्रुवाधिकरण जो है वो भूमि कर वसूलने का प्रधान अधिकारी होता था। देखिए अग्रहारिक ये दान विभाग का प्रधान होता था। महाबलाधिकृत सेना का सेनापति या सर्वोच्च अधिकारी होता था। महादंडनायक ये न्यायाधीश या जज होता था। दंडपाशिक पुलिस विभाग का सर्वोच्च अधिकारी था और विनय स्थिति स्थापक ये शिक्षा अधिकारी होता था। गुप्त काल में अपनी आयुर्विज्ञान विषयक रचना के लिए कौन प्रसिद्ध था? ये था प्रसिद्ध वैद्य सुश्रुत। चंद्रगुप्त के नौ रत्नों में से कौन फलित ज्योतिष से संबंधित था? ये छप्पड़क था, जो है फलित ज्योतिष से संबंधित था। दोस्तों चंद्रगुप्त द्वितीय जिसका कि शासनकाल 375 से 415 ईस्वी तक है, वह स्वयं एक विद्वान था और विद्वानों का आश्रय देता था। उसके दरबार में नौ विद्वानों का एक समूह निवास करता था जिसको कि नवरत्न कहा जाता है। इसमें कालिदास, धन्वंतरी, छपड़क, शंकु, बेताल भट्ट, अमर सिंह, घटरपर, बाराहमिहिर और वररुचि जैसे विद्वान थे। शक और गुप्त संवतों के मध्य कितना अंतर है? तो ये 242 वर्ष का अंतर है। गुप्तकालीन चांदी मुद्राओं का क्या नाम दिया गया था? रूपक। रूपक नाम दिया गया था गुप्तकालीन चांदी की मुद्राओं को। कुमार गुप्त कालीन मंदसौर अभिलेख में किस श्रेणी का उल्लेख किया गया है? तो दोस्तों एक तंतुवाय श्रेणी का उल्लेख कुमार गुप्त के जो है मंदसौर अभिलेख में किया गया है। दोस्तों सुपिया का लेख, सुपिया का लेख में ये मध्य प्रदेश के रीवा जिले में स्थित है। यहाँ पर गुप्त वंश को घटोत्कच वंश भी कहा जाता है। तो याद रखिएगा, मध्य प्रदेश के रीवा जिले में स्थित सुपिया का लेख में गुप्त वंश को घटोत्कच वंश कहा गया है।
गुप्त काल की कृषि व्यवस्था का महत्वपूर्ण लक्षण क्या था? तो सामंतवाद का प्रारंभ जो था ये गुप्त काल की कृषि व्यवस्था का प्रमुख लक्षण था। आइए देखते हैं गुप्तकालीन भूमि वर्गीकरण को। क्षेत्र खेती करने योग्य भूमि को, वास्तु निवास करने योग्य भूमि थी, खिल वह भूमि जो कृषि योग्य नहीं होती थी, अप्रहत जंगली भूमि को और चारागाह जो था वो पशुओं के चरने के लिए छोड़ी गई भूमि को कहा जाता था। किस शासक ने चार अश्वमेध यज्ञ किए थे? प्रवर सेन प्रथम ने। कायस्थ शब्द का उल्लेख किस ग्रंथ में मिलता है? मुद्रा राक्षस में। और ईंटों से निर्मित गुप्तकालीन मंदिर कहाँ पर स्थित है? तो ये बिठूर कानपुर में स्थित है। अगला प्रश्न है दोस्तों, कुमारगुप्त के समय में ही मध्य भारत में रजत सिक्कों यानी चांदी के सिक्कों मयूर शैलों का प्रचलन हुआ। उसने महेंद्रादित्य की उपाधि धारण की थी और नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कुमारगुप्त के शासनकाल में हुई थी। तो याद रखिएगा, नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना कुमारगुप्त के शासनकाल में हुई थी। गुप्त काल में पैठन की प्रसिद्धि का कारण क्या था? तो पैठन एक व्यापारिक मंडी थी। और ये देखिए शतरंज का खेल दोस्तों, शतरंज का खेल भारत में गुप्त काल के दौरान प्रारंभ हुआ था। यहाँ इसे चतुरंग के नाम से जाना जाता था। भारत में यह खेल जो है ईरान के पास, ईरान और उसके बाद यूरोप पहुंचा था। गुप्त काल में किस बंदरगाह से दक्षिण पूर्वी एशियाई राष्ट्रों को जहाज रवाना होते थे? ताम्रलिप्ति बंदरगाह। और किस चीनी यात्री ने गुप्त काल में भारत की दशा का वर्णन किया है? तो फाह्यान था जिसने गुप्त काल में भारत की यात्रा की थी और उसने गुप्त काल में भारत की दशा का वर्णन किया है। भारत हिंदू देवी देवताओं को समर्पित सबसे प्राचीन मंदिर किसके काल का है? तो ये गुप्त काल का है। दोस्तों, सती प्रथा का सर्वप्रथम अभिलेखिक साक्ष्य एरण अभिलेख से प्राप्त हुआ था। यह अभिलेख 510 ईस्वी का है, जिसमें गोपराज नामक सेनापति के स्त्री के सती होने का उल्लेख मिलता है। गुप्त काल में चीन से भारत में किस वस्तु का आयात किया जाता था? रेशमी कपड़े। रेशमी कपड़ों का आयात भारत में चीन से किया जाता था गुप्त काल में। गणराज्यों के अंत के लिए कौन उत्तरदायी था? ये समुद्रगुप्त था। गुप्त काल का प्रसिद्ध खगोल शास्त्री आर्यभट्ट था। और गुप्तकालीन चित्रकला का उत्कृष्टतम रूप कहाँ मिलता है? अजंता की गुफाओं में। दोस्तों, विशाख दत्त द्वारा रचित देवी चंद्रगुप्तम में ये उल्लेख मिलता है कि चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपने बड़े भाई रामगुप्त की हत्या की थी। बहुत ही महत्वपूर्ण तथ्य है कि विशाख दत्त द्वारा रचित जो नाटक है देवी चंद्रगुप्तम, इसमें ये उल्लेख मिलता है कि चंद्रगुप्त द्वितीय ने अपने बड़े भाई रामगुप्त की हत्या की थी।
अगला प्रश्न है, किसके स्वर्ण सिक्के में हीन यानी मिलावट धातु का प्रतिशत सर्वाधिक है? स्कंदगुप्त में। गुप्त काल में लिखित संस्कृत नाटकों में स्त्रियों और शूद्रों के संवाद किस भाषा में है? तो गुप्त काल में जो नाटक लिखे गए संस्कृत नाटक, उसमें स्त्री और शूद्र प्राकृत भाषा में बात करते थे। गुप्त वंश का अंतिम शासक कौन था? विष्णुगुप्त था। चंद्रगुप्त द्वितीय विक्रमादित्य को किस कारण से शकार्य कहा जाता है? शकों पर विजय के कारण चंद्रगुप्त द्वितीय यानी चंद्रगुप्त विक्रमादित्य को शकार्य का उपाधि धारण किया था। किस अभिलेख में समुद्रगुप्त को लिच्छवी दौहित्र बताया गया था? तो ये है प्रयाग अभिलेख। और हूणों ने स्कंदगुप्त के शासनकाल में आक्रमण किया था, इसमें स्कंदगुप्त ने हूणों पर विजय प्राप्त की थी। तो याद रखिएगा, हूणों का आक्रमण स्कंदगुप्त के समय काल में हुआ था और स्कंदगुप्त ने उन पर विजय प्राप्त की थी। गुप्त काल में श्रेणियों से बड़ी संस्था जिसको शिल्प श्रेणी या सदस्य थी, उसको क्या कहा जाता था? उसको निगम कहा जाता था। अग्रहार क्या होता था? दोस्तों, ब्राह्मणों को दिया जाने वाला जो भूदान था उसको अग्रहार कहा जाता था। विदिशा के पास उदयगिरी युद्ध गुफाओं का निर्माण किस गुप्त काल में किस काल में हुआ था? तो ये गुप्त काल में हुआ था, विदिशा के पास उदयगिरी बुद्ध गुफाओं का निर्माण। वाराह गुफा का निर्माण किस देवता के सम्मान में करवाया गया था? भगवान विष्णु के। यहाँ पर देखिए, गुप्त साम्राज्य के समकालीन राजवंश जो हैं वो और उनके संस्थापक। वाकाटक राजवंश जो था ये 255 ईस्वी में था, विंध्य शक्ति इसका संस्थापक था। इसके अलावा वाकाटक राजवंश 330 ईस्वी, इसमें सर्वसेन ने इसकी स्थापना की थी। नाग राजवंश 350 ईस्वी में स्थापना हुई थी, भवनाग ने किया था। त्रैककूट राजवंश 415 ईस्वी में इंद्रदत्त द्वारा और हूण राजवंश की स्थापना 500 ईस्वी में तोरमाण द्वारा की गई थी। ये देखिए माथुर राजवंश, ये 325 ईस्वी में अच्युत और 350 ईस्वी में इसका शासक शंकर वर्मन रहा। तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण है देखिए वाकाटक राजवंश, विंध्य शक्ति और सर्वसेन को इसका संस्थापक माना जाता है। इसके अलावा यहाँ पर देखिए हूण राजवंश का संस्थापक तोरमाण को माना जाता है। दोस्तों कल्हड़, कल्हड़ जिनको कि भारत का सबसे पहले इतिहास लिखने का, क्रमबद्ध इतिहास लिखने का दर्जा मिला हुआ है इनको कल्हड़, इनकी रचना राजतरंगिणी है। कल्हड़ के अनुसार अशोक ने अपने शासन के सातवें वर्ष में कश्मीर को जीता था और कश्मीर में श्रीनगर की स्थापना की थी। तो याद रखिएगा श्रीनगर की स्थापना अशोक के द्वारा की गई थी। अब आइए देखते हैं गुप्तोत्तर काल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न। गुर्जर प्रतिहार वंश की स्थापना किसने की थी? नागभट्ट प्रथम ने। राष्ट्रकूट साम्राज्य की स्थापना दंतिदुर्ग ने की थी। गुप्तोत्तर काल में भारत में मुख्यतः किसका आयात किया जाता था? घोड़ों का आयात किया जाता था। और मौखरी शासकों की राजधानी कहाँ स्थित थी? मौखरी वंश के शासकों की राजधानी कन्नौज में स्थित थी।
दोस्तों, सम्राट हर्षवर्धन इसने अपने शासनकाल में कन्नौज और प्रयाग में दो बौद्ध महासम्मेलनों का आयोजन किया था। बाल विवाह की प्रथा किसके शासनकाल में प्रारंभ हुई थी? कुषाण काल में। और प्राचीन भारत में सिंचाई कर को क्या कहा जाता था? तो बिदक भागम, बिदक भागम कहा जाता था। प्राचीन भारत में सिंचाई करने की, सिंचाई कर को कहा जाता था। हर्ष के प्रशासन में अवंत युद्ध और शांति का अधिकारी था। इसके अतिरिक्त कुछ अधिकारी जो थे, सिंहनाद सेनापति होता था, कुंतल अश्वसेना प्रधान था, स्कंदगुप्त हस्ती सेना का प्रधान होता था और सामंत या महाराज नागरिक प्रशासन का प्रमुख होता था, जबकि अवंती जो होता था वो युद्ध और शांति का अधिकारी होता था। तीसरी शताब्दी में वारंगल किस लिए प्रसिद्ध था? दोस्तों, लोहे के यंत्रों और उपकरणों के लिए वारंगल प्रसिद्ध था। पुराणों के अनुसार चंद्रवंशी शासकों का मूल स्थान किसे माना जाता है? प्रतिष्ठानपुर को। और हर्षचरित नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? बाणभट्ट। हर्ष का शासनकाल कब से कब तक था? 606 से 641 ईस्वी। याद रखिएगा, 606 से 641 ईस्वी में हर्ष का शासनकाल था। सम्राट हर्ष ने अपनी राजधानी थानेश्वर से कहाँ पर हस्ता हस्तांतरित की थी? तो ये था कन्नौज। और बाणभट्ट कहाँ के निवासी थे? ये औरंगाबाद महाराष्ट्र के निवासी थे बाणभट्ट। दोस्तों, नर्मदा नदी पर सम्राट हर्ष के दक्षिणवर्ती अभियान को पुलिकेशिन द्वितीय ने रोका था। तो याद रखिएगा, सम्राट हर्ष को पुलिकेशिन द्वितीय ने नर्मदा नदी के तट पर हराया था। अगला प्रश्न है, नालंदा विश्वविद्यालय किस राज्य में स्थित है? बिहार में है। वेनसांग किस राजा के शासनकाल में भारत आया था? हर्षवर्धन के। भारत में नारियल की खेती कब से प्रारंभ हुई? सातवाहन काल से। कौशेय शब्द का प्रयोग किसके लिए किया गया है? तो कौशेय शब्द का प्रयोग रेशम के लिए किया गया है। गुप्तोत्तर काल में प्रमुख व्यापारिक केंद्र कहाँ था? तो ये कन्नौज था गुप्तोत्तर काल में प्रसिद्ध व्यापारिक केंद्र। दोस्तों, ह्वेनसांग की भारत यात्रा के समय सूती वस्त्र उत्पादन के लिए सबसे प्रसिद्ध नगर जो था वो मथुरा था। अगला प्रश्न है, गुप्तोत्तर काल में भूमि का स्वामित्व किसके हाथ में था? तो ये ग्राम सभा के पास था भूमि का स्वामित्व। भारत में सबसे प्राचीन विश्वविद्यालय कौन सा है? नालंदा विश्वविद्यालय। भीनमाल की यात्रा किस चीनी यात्री ने की थी? तो दोस्तों, भीनमाल की यात्रा वेनसांग ने की थी। और चीनी यात्री इत्सिंग ने बिहार का भ्रमण किस समय किया था? छह सौ बहत्तर ईस्वी में। ये देखिए एक महत्वपूर्ण प्रश्न, हर्ष को तीन नाटकों प्रियदर्शिका, रत्नावली और नागानंद के रचयिता के रूप में जाना जाता है।
नालंदा विश्वविद्यालय को किसने नष्ट नष्ट किया था? बख्तियार खिलजी। बख्तियार खिलजी द्वारा नालंदा विश्वविद्यालय को नष्ट कर दिया गया था। किस काल में जजमानी व्यवस्था शासन करने वाले एक नए प्रकार के सामाजिक संरचना का उदय हुआ था? तो जजमानी व्यवस्था जो है वो उत्तर गुप्त काल में उत्तरी भारत में प्रचलित थी। अब आइए देखते हैं चीन में दूत भेजने वाले प्रमुख भारतीय शासक। हर्षवर्धन। हर्षवर्धन जो था वो पुष्यभूति पुष्यभूति वंश का था, इसने चीन में अपना दूत भेजा था। नरसिंह द्वितीय पल्लव वंश का शासक था, इसने भी। और यशोवर्मन जो कि कन्नौज नरेश था, यशोवर्मन तथा कोलुतुंग प्रथम जो चोल वंश का शासक था, इसने चीन में अपने दूत भेजे थे। दोस्तों, मौर्यों द्वारा निर्मित सुदर्शन झील जो कि काठियावाड़ गुजरात में स्थित है, इसका जीर्णोद्धार शक शासक रुद्रदामन प्रथम ने करवाया था। मौर्यों के द्वारा एक सुदर्शन झील का निर्माण कराया गया था जिसका जीर्णोद्धार शक शासक रुद्रदामन प्रथम ने करवाया था। तो ये था आज का वीडियो एनसीईआरटी सार संग्रह प्राचीन इतिहास का भाग तीन। इसका हम एक भाग और आगे देखेंगे, उसके बाद मध्यकालीन भारत का इतिहास तथा आधुनिक भारत के इतिहास को देखेंगे। इसमें एनसीईआरटी से जो है निकाले गए ऐसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को शामिल किया गया है जो आपके सामान्य अध्ययन और अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप इसको तैयार कर लीजिएगा। दोस्तों, वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan for civil services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।